चलो अब हम आगे बढ़ते हैं van't Hoff factor पर। van't Hoff factor को हम क्यों पढ़ते हैं? एक टॉपिक होता है abnormal molecular mass या एबनॉर्मल मोलर मास। ये क्या होता है, जैसे कुछ इलेक्ट्रोलाइट होते हैं जो किसी पर्टिकुलर सॉल्यूशन में डिसोसिएट होते हैं और कुछ किसी पर्टिकुलर सॉल्यूशन में एसोसिएट होते हैं। ऐसा होता क्यों है? जैसे अगर मैं बात करूं KCl की, तो KCl को जब पानी में डालते हैं तो वो आयन में डिसोसिएट होता है, K प्लस और Cl माइनस। तो जो ऑब्जर्व्ड मॉलिक्यूलर वेट उसका आना चाहिए उससे मॉलिक्यूलर वेट कम आता है उसका, क्योंकि वो आयन में डिसोसिएट हो गया। लेकिन अगर मैं एसिटिक एसिड की बात करूं दूसरे एंड पर, तो एसिटिक एसिड क्या होता है, बेंजीन में एसोसिएट होता है, और एसिटिक एसिड का जो मॉलिक्यूलर वेट है वो एसोसिएशन की वजह से ऑब्जर्व मॉलिक्यूलर वेट उसका ज्यादा होता है। ठीक है, तो यही जो मॉलिक्यूलर वेट है इसी को बोलते हैं abnormal molecular mass. तो ये ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। डिसोसिएशन में कम हो जाता है, एसोसिएशन में ज्यादा हो जाता है। इसी चीज की स्टडी करने के लिए van't Hoff ने एक फैक्टर इंट्रोड्यूस किया जिसको बोलते हैं van't Hoff factor आई। ये क्या होता है, I is equal to होता है normal molar mass divided by abnormal molar mass. Normal molar mass upon abnormal. Abnormal का मतलब जो आप ऑब्जर्व कर रहे हो वो, ठीक है। या आई को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ऑब्जर्व्ड, ऑब्जर्व्ड colligative property, क्योंकि colligative property number of particles पे डिपेंड करती है और मॉलिक्यूलर मास उसका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो इसलिए यहां पर एबनॉर्मल लिखा है, ऑब्जर्व लिखा है, तो यहां पर ऑब्जर्व ऊपर आ जाएगा इनवर्सली की वजह से, अपॉन कैलकुलेटेड colligative property. इस तरीके से भी निकाल सकते हो। और आई को हम ऐसे भी निकालते हैं, total number of, total number of particles after association और dissociation divided by total number of particles before एसोसिएशन और डिसोसिएशन, इस तरीके से हम लिखते हैं। तो ये number of particle after association और डिसोसिएशन का क्या मतलब है, जो हमें ऑब्जर्व होंगे, इसलिए हमने ऊपर यहां colligative properties में क्या लिखा है, ऑब्जर्व्ड colligative properties. और colligative property inversely proportional to molar mass होगा, तो इसलिए अपन ने ऑब्जर्व्ड को नीचे, एबनॉर्मल मतलब ऑब्जर्व्ड, उसको नीचे और नॉर्मल को ऊपर लिखा है, ठीक है। तो इस तरीके से आई की कैलकुलेशन करते हैं। अब जो आई की कैलकुलेशन है, अब हम दो केसेस में कर सकते हैं। कैसे, आपको क्या लिखा है, एसोसिएशन या डिसोसिएशन, यही दो केस मैंने बताया जहां पर एबनॉर्मल मोलर मास होगा, ठीक है, जहां पर इलेक्ट्रोलाइट का बिहेवियर अलग टाइप का होगा। तो मैं दो केस बना रहा हूं। सबसे पहले मैं बात कर रहा हूं case one, for dissociation. For dissociation अगर मैं आई निकालूं तो वो कैसे निकलेगा, जैसे मान लो मेरे पास कोई इलेक्ट्रोलाइट है सपोज ए एन, और उसने मुझे एन नंबर ऑफ आयंस दिए, ठीक, एन नंबर ऑफ आयंस उसने मुझे दिए। अगर मैं आपसे बोलूं t is equal to zero पर, इनिशियल ये वन था, ये जीरो है, और t is equal to किसी टाइम पर वन में से अगर मैं x कम करूं तो ये क्या बनेगा, एन एक्स बनेगा। ऐसा, जहां पर x क्या बोलूंगा मैं, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन डीओडी क्या हो जाएगी, x अपॉन वन। क्यों, डीओडी कैसे निकालते हो, कितने मोल कम हुए और इनिशियल कितने लिए, तो x बाय वन इसकी डीओडी हो जाएगी, ठीक है। तो अगर मैं आई लिखूं यहां से तो बताओ जरा, ये वाला फॉर्मूला लगा रहा हूं नंबर ऑफ पार्टिकल्स, तो मैं नंबर ऑफ मोल के हिसाब से भी लिख सकता हूं। तो आफ्टर डिसोसिएशन कितने मोल हैं total, one minus x plus N x, और बिफोर डिसोसिएशन कितने हैं, वन प्लस जीरो। समझ गए बात को? तो आई यहां से आ गया वन प्लस, यहां से एक्स कॉमन ले लो, n minus one into x. तो आई हमने कैसे निकाला, इस तरीके से। यहां पर एन की वैल्यू क्या है, नंबर ऑफ आयंस, और एक्स क्या है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। अब एन का सिग्निफिकेंस क्या है वो देखो, ठीक है। तो सिग्निफिकेंस ऑफ एन, जैसे मान लो अगर मुझे केसीएल दिया है तो ये कितने आयन मुझे दे रहा है, K प्लस और Cl माइनस, तो इसकी एन की वैल्यू टू होगी। यहां से देखना है नंबर ऑफ आयन। जैसे मान लो MgCl2 लिखा है तो MgCl2 कितने आयन देगा मुझे, एक देगा Mg2 प्लस का और दो देगा किसके, Cl माइनस के। तो N का टोटल आंसर कितना आ जाएगा यहां पर, थ्री। इस तरीके से मान लो ऐसा लिखा रहता C A three P O four whole twice, तो टोटल पांच आयन मिलते, तीन मिलते सी ए टू प्लस के और दो मिलते P O four three minus phosphate ion के। तो एन की वैल्यू क्या होती है, नंबर ऑफ आयन से हम पता करते हैं। तो ये पहला केस था डिसोसिएशन का, नोट करो, फिर मैं एसोसिएशन के लिए बताता हूं आई कैसे निकालते हैं। तो मैंने पहला केस आपको बता दिया डिसोसिएशन। अब चलते हैं केस टू पर। केस टू की बात करें तो फॉर एसोसिएशन, फॉर एसोसिएशन। जैसे अगर मैं कार्बोक्सिलिक एसिड को बेंजीन में डालूं तो एसोसिएट होते हैं। तो सपोज मेरे पास एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल हैं जो एसोसिएट हो रहे हैं, तो ये बना रहे हैं ए एन, ठीक है। मैं थोड़ा सा आसान कैलकुलेशन करने के लिए यहां एन से डिवाइड कर रहा हूं, तो ये one by N A N ऐसा दिखेगा। अब अगर मैं आपसे बोलूं t is equal to zero पर मैं इसको वन ले रहा हूं तो ये जीरो होगा, और t is equal to T पर वन माइनस एक्स, और ये हो जाएगा एक्स बाय एन, जो भी कॉफिशिएंट है उससे मल्टीप्लाई। और एक्स क्या है यहां पर, डिग्री ऑफ एसोसिएशन, ये है आपकी क्या, एक्स, ठीक। आई कैसे लिखोगे बताओ, one minus x plus x by n, number of moles after association divided by before association one plus zero. यहां से एक्स कॉमन ले लो तो I is equal to one plus one by n minus one into x, ये आ जाएगा आपका एसोसिएशन के लिए आई, ठीक। अब यहां एन का सिग्निफिकेंस क्या है, जैसे मान लो मेरे पास दो मोल हैं किसके, C H three C O O H के, बेंजीन में आप, बेंजीन में इसको डाला तो ये बना लेता है C H three C O O H whole twice, तो यहां पर एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू, डाइमर बना रहा है ना, डाइमर बनाए, ट्राइमर बनाए, टेट्रामर बनाए, तो वही एन की वैल्यू यहां पर हो जाएगी, ठीक है। तो ये वाली बात हो गई एसोसिएशन और डिसोसिएशन के लिए। अब अगर मैं इसके केसेस बनाऊं, क्या केस बनेंगे, सपोज अगर मेरे पास आई की तीन वैल्यू है, देखो आई अगर मेरा वन आया, मतलब जैसा मॉलिक्यूल था वैसे का वैसा ही है, तो मैं लिखूंगा इसमें पहला case neither dissociation nor association, ठीक। अगर आई मेरे पास, अगर आई मेरे पास वन से ज्यादा आया, ग्रेटर देन वन, ठीक है, क्योंकि आई का फॉर्मूला डिसोसिएशन के लिए क्या लिखा, one plus n minus one x, और एन तो वन से ज्यादा ही होगा ना, तो आई हमेशा वन से ज्यादा आएगा, तो आई ग्रेटर देन वन पे क्या लिखूंगा मैं, क्या होता है इसमें, डिसोसिएशन के लिए होता है। और तीसरा पॉइंट, आई अगर लेस देन वन लिखूंगा तो आप देखो ये वाला फॉर्मूला, एन की वैल्यू तो वन से ज्यादा ही रहेगी ना, इसका मतलब वन, वन अपॉन एन, तो ये वन से कम हो जाएगा, तो नेगेटिव निकल के आएगा, तो वन में से कुछ माइनस होगा, इसका मतलब आई लेस देन वन आएगा, मींस एसोसिएशन आएगा। तो देखो I is equal to one किसके लिए होता है, कभी एसोसिएशन ना हो रहा हो और डिसोसिएशन ना हो रहा हो, कुछ भी ना हो रहा हो। अगर डिसोसिएशन हो रहा हो तो I greater than one, association तो आई लेस देन वन। तो ये वाली बात है van't Hoff factor की। अब इसको आपको अप्लाई कैसे करना है, अब जो बात मैं बोल रहा हूं वो सबसे इंपॉर्टेंट है सॉल्यूशन चैप्टर के लिए। अब जब आप न्यूमेरिकल करोगे ना, तो यहां पर आई के बारे में सोचते हो करोगे। जो मैंने पीछे कुछ न्यूमेरिकल कराए थे वेपर प्रेशर में भी, वहां तो मैंने लिख दिया था नॉन इलेक्ट्रोलाइट, अब तो आपको इलेक्ट्रोलाइट भी मिलने लगेंगे, ठीक है। तो जब कभी भी सॉल्यूशन चैप्टर का colligative property से रिलेटेड क्वेश्चन करोगे तो आई के बारे में सबसे पहले सोचोगे, ठीक है। तो अब वो कैसे आप करोगे, मैं फॉर्मूले को फिर से दोबारा लिखता हूं, लेकिन अब आई लेते हुए। अच्छा एक बात बताओ, van't Hoff factor आई का जो पार्टिसिपेशन होगा वो सिर्फ सॉल्यूट वालों में होगा, क्योंकि नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल पे ही colligative property डिपेंड करती है। तो मैं सबसे पहला फॉर्मूला बना रहा हूं P naught A minus P S upon P naught A, क्या नाम है इसका, RLVP, is equal to I into जो एक्स बी था वो क्या लिखते हैं, NB upon NA plus NB, तो I into NB upon I into NB plus NA, इस तरीके से आप लिखोगे। तो आई का कंट्रीब्यूशन कहां पर आएगा, सॉल्यूट पार्टिकल में आएगा ना, क्योंकि सॉल्यूट के पार्टिकल पे डिपेंड करती है colligative properties. और यूजुअली ऐसा होता है कि Na बड़ा होता है इससे, तो इसको नेग्लेक्ट करके जीरो रख सकते हो। मतलब जब आप फॉर्मूला लगाओगे क्वेश्चन सॉल्व करने तो I N B upon N A से करोगे तो अप्रोक्सीमेट आंसर आपका आ जाएगा। इसी तरीके से सेकंड फॉर्मूले को अगर मैं एडिट करूंगा तो डेल्टा टीबी क्या था तुम्हारा, के बी इंटू एम था ना। अब जो एम होता है उसमें नंबर ऑफ पार्टिकल्स या नंबर ऑफ मोल्स ऊपर आते हैं, तो बस आई का मल्टीप्लाई कर देना ऊपर, ठीक, इस तरीके से। तीसरा फॉर्मूला क्या बन जाएगा आपका, delta T F, delta T F ये क्या आ जाएगा, I into K F into M, ठीक है। और चौथा फॉर्मूला क्या बन जाएगा आपका, pi is equal to I into C into R T. और सी क्या निकालते हो आप, कॉन्सेंट्रेशन निकालते हो ना, तो उसमें क्या आता है, number of moles of solute upon volume of the solution, तो आई से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अच्छा, ऑस्मोटिक प्रेशर से रिलेटेड एक बात और होती है, जैसे मान लो अगर दो सॉल्यूशन है उसके बीच में आपको कंपैरिजन कराना हो तो सॉल्यूशन के कुछ नाम भी होते हैं। सपोज एक सॉल्यूशन वन है, एक सॉल्यूशन टू है, अगर पहले वाले का ऑस्मोटिक प्रेशर दूसरे वाले के प्रेशर के बराबर है तो हम उसको बोलते हैं आइसोटोनिक सॉल्यूशन। दोनों सॉल्यूशन के बीच में क्या रिलेशन है, आइसोटोनिक है। अगर pi one is greater than pi two है तो हम बोलते हैं वन हाइपर है और टू हाइपो है। देखो सीधी सी बात, जो बड़ा वो हाइपर, जो छोटा वो हाइपो, ठीक। तो मैं लिखूंगा वन हाइपर, अगर मैंने वन हाइपर लिखा तो ऑटोमेटिकली टू हाइपो हो जाएगा, ठीक। मैं एक और फॉर्मूला, एक और केस बना रहा हूं, क्या, pi one is less than pi two, तो मैं यहां लिखूंगा टू हाइपर। अगर मैंने टू हाइपर लिखा इसका मतलब वन हाइपो हो जाएगा। ये वन और टू का मतलब क्या है, दो सॉल्यूशन है। फिर से समझाता हूं, एक सॉल्यूशन था ए, एक वन था, दूसरा था टू। तो सॉल्यूशन नंबर वन का प्रेशर, ऑस्मोटिक प्रेशर अगर टू के बराबर है तो उसको आइसोटोनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। वन का प्रेशर टू से ज्यादा है, वन का ज्यादा है तो वन को हाइपर बोलेंगे, ऑटोमेटिकली टू हाइपो बोलने लगेंगे, ठीक है, हाइपोटोनिक। तीसरा क्या आएगा, अगर एक सॉल्यूशन है वन, दूसरा सॉल्यूशन है टू, टू वाले का प्रेशर ज्यादा है तो अब टू वाला हाइपर हो जाएगा और वन वाला हाइपोटोनिक हो जाएगा। इस तरीके से ये केस भी इसमें होते हैं, ध्यान रखना, नोट कर लो इसको। फिर अपन सीधे चलेंगे अब न्यूमेरिकल पे, क्योंकि सॉल्यूशन चैप्टर में अगर आप न्यूमेरिकल करना सीख गए मतलब काम खत्म हो गया। और बहुत ही इजी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, इतने आसान आते हैं कि लोगों को लगता है कि सॉल्यूशन से पहले लोग तैयारी करते हैं ना, उस टाइम पे उनको समझ में आ जाता है कि सॉल्यूशन चैप्टर का क्वेश्चन नहीं छोड़ना है। तो अगर नहीं छोड़ना है, सब लोग सही कर रहे हैं तो हम क्यों गलत करें, हम भी तो सही कर रहे हैं ना क्वेश्चन। तो मैं आपको क्वेश्चन सही करने के लिए बता रहा हूं किस तरीके से सॉल्व करना है। तो मैं आपके सामने कुछ क्वेश्चन ला रहा हूं, पहले आप ये नोट कर लो। इन फॉर्मूलों को ध्यान रखेंगे अपन colligative properties में। लिखिए, अब आगे बढ़ते हैं, अब कुछ क्वेश्चन करेंगे, क्वेश्चन से बहुत अच्छे समझ में आएगा कि सॉल्यूशन चैप्टर में कैसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, ठीक है। तो जैसे पहला क्वेश्चन है compare elevation in boiling point, ये आपको कंपेयर कराना है। आप मुझे बताओ डेल्टा टीबी क्या होता है? डेल्टा टीबी होता है I into K B into M, ठीक। अब कभी-कभी यहां पर मोलैरिटी दे रखी होती है तो हम उसको एक्वा सॉल्यूशन के लिए मोलैरिटी लेके सॉल्व कर सकते हैं। बस हमें चेक क्या करना है ये ध्यान रखो, मुझे KCl दिया है, BaCl2 दिया है, FeCl3 और Fe2SO4 whole thrice. मैं क्या चेक करूंगा, देखो Kb तो कांस्टेंट है और मुझे कॉन्सेंट्रेशन भी सबकी कांस्टेंट दे रखी है, मतलब मैं ऐसा बोल सकता हूं कि delta TB elevation in boiling point is directly proportional to I. अब आई कैसे निकालते हैं, ये सारे के सारे इलेक्ट्रोलाइट हैं और इलेक्ट्रोलाइट पानी में क्या होते हैं, डिसोसिएट। आपको बस एक ध्यान रखना है कि जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो बेंजीन में एसोसिएट होते हैं, बाकी आपको यहां कुछ मिले तो आपको डिसोसिएट ही करके चलना है, ये मान के चलो। अब ध्यान से देखो, आपको किसी की भी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन नहीं दे रखी तो हम सबकी वन मान के चलेंगे, ठीक। तो सीधा सीधा ये आ जाएगा, अगर मैं आई का फॉर्मूला आपसे पूछूं डिसोसिएशन में बताओ तो one plus N minus one X, ठीक है, ऐसा एक्स बोल देता हूं डीओडी। तो अगर एक्स वन है तुम्हारी, सबकी अगर हंड्रेड परसेंट डिसोसिएशन ले लें तो आई किसके बराबर आ जाएगा, एन के। मतलब सीधे सीधे आप ऐसे करो कि नंबर ऑफ आयन अगर ज्यादा होंगे तो colligative properties ज्यादा होगी, ऐसे चलना है। तो ध्यान से देखो, अगर मैं केसीएल में आपसे नंबर ऑफ आयन पूछूं तो आप बोलोगे दो, एक के प्लस और एक सीएल माइनस। इसमें नंबर ऑफ आयन बोलूं तो आप बोलोगे कितने, तीन। क्यों, दो सीएल माइनस और एक बी ए टू प्लस। इसमें नंबर ऑफ आयन आप कितने बोलोगे, चार, तीन सीएल माइनस और एक एफ ई थ्री प्लस। और इसमें नंबर ऑफ आयन कितने बोलोगे, पांच। क्यों, दो मिलेंगे आपको एफ ई थ्री प्लस और तीन मिलेंगे एसओ फोर टू माइनस। तो जिसमें नंबर ऑफ आयन ज्यादा उसका आई ज्यादा, आई ज्यादा तो डेल्टा टी भी ज्यादा, ठीक। तो आपको कंपेयर कराना था तो सबसे ज्यादा elevation in boiling point D वाले का आएगा, ठीक। उसके बाद किसका आएगा, सी वाले का, उसके बाद किसका आएगा, बी वाले का, और सबसे लास्ट में ए वाले का। ये क्या पूछा आपसे, elevation in boiling point delta TB. अच्छा, अगर सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट पूछते तो क्या करते, सिर्फ बॉइलिंग पॉइंट। देखो डेल्टा टीबी ज्यादा तो डेल्टा टीबी क्या होता है, डेल्टा टीबी होता है टीबी माइनस टीबी नॉट, ठीक। अगर डेल्टा टीबी ज्यादा तो टीबी भी क्या होगा, ज्यादा। तो अगर आपसे एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट बोले EBP, या आपसे बीपी बोले बॉइलिंग पॉइंट, तो दोनों का ऑर्डर क्या है, सेम है। या तो EBP बोल सकते हैं या बीपी, तो दोनों का ऑर्डर क्या होता है, सेम। लेकिन अगले क्वेश्चन में थोड़ी सी अलग कहानी है, बहुत ध्यान से समझना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कंपेयर फ्रीजिंग पॉइंट, तो एक बार बताओ, सीधी सीधी यही कहानी, डेल्टा टीएफ Is equal to I into K F into M, इसी टाइप का फॉर्मूला होता है। अब आपको कॉन्सेंट्रेशन कुछ दे नहीं रखा तो बराबर लेके चल लेंगे, के एफ कांस्टेंट है तो मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, delta T F is directly proportional to van't Hoff factor I. अब आई किसका ज्यादा, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन तो दे नहीं रखा, हंड्रेड परसेंट मान लेंगे, और अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन नहीं दे रखा तो आई किसके बराबर होता है, नंबर ऑफ आयन के बराबर होता है। तो बताओ इसमें कितने आयन, के टू एस ओ फोर, इसमें तीन आयन आएंगे आपके, इसमें कितने आयन, दो आएंगे, एक Na प्लस एक Cl माइनस। इसमें कौन कौन से तीन, दो आएंगे K प्लस और एक SO4 two minus. यूरिया में कोई आयन की बात नहीं होती, सिर्फ अपने आप में एक मॉलिक्यूल है तो एक मान के चलते हैं। यूरिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, ये सब क्या होते हैं, एक मान के चलते हैं इनको। AlCl3 में Al3 प्लस और एक Cl माइनस, तो टोटल चार आयन आएंगे। तो मुझे एक बात बताओ, आई अगर ज्यादा तो डिप्रेशन ज्यादा, तो अगर मैं डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट का ऑर्डर लिखूं, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट, तो जिसका आई ज्यादा उसका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा, तो सबसे ज्यादा किसका आएगा, डी। डी के बाद किसका आएगा, ए, ए के बाद क्या आएगा, बी, और बी के बाद क्या आएगा, सी। ये क्या लिखा मैंने, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। अब ध्यान से सुनना, जितना ज्यादा डिप्रेशन मतलब उतनी ज्यादा कमी, तो अगर डिप्रेशन ज्यादा तो फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, कम होगा। तो ये ध्यान रखना, डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। अगर डिप्रेशन डी में ज्यादा है, इसका मतलब डी का फ्रीजिंग पॉइंट कम है और ऑर्डर पलट जाता है, ये ध्यान रखना। मैंने यहां पर क्या लिखा देखो, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट आपसे पूछे या बॉइलिंग पॉइंट पूछे, दोनों का order same. Depression in freezing point पूछे और फ्रीजिंग पॉइंट पूछे तो इसमें इनवर्सली प्रोपोर्शनल रिलेशन होता है, ध्यान रखना, ठीक है। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, नोट करो इसको, फिर आगे और करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन करेंगे, ध्यान से देखना। अगला question, which salt would have the same I, मतलब van't Hoff factor as that of K three F E C N six. अब देखो जरा, कभी ऐसे अगर ब्रैकेट में लिखा होता है ना तो ये अपने आप में एक आयन काउंट होता है। इसके बारे में डिटेल कोऑर्डिनेशन केमिस्ट्री में पढ़ोगे। अभी सिर्फ आयन के बारे में अगर मैं बात करूं तो इसके टोटल आयन आएंगे आपके पास चार। कैसे, तीन मिलेंगे के प्लस और एक पूरे का पूरा ये आयन, इसको ब्रेक मत कर देना एफ ई और सी एन को, ये ध्यान रखना, इसमें लोग गलती कर देते हैं। तो ये तीन आयन और ये पूरा का पूरा एक आयन काउंट होगा, तो टोटल चार आयन आएंगे इसमें, तीन के प्लस और F E C N six three negative, ये अपने आप में एक आयन काउंट होगा, तो टोटल आयन चार आएंगे। अगर इसमें डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कहीं नहीं दे रखी तो हम वन मान के चलते हैं, मींस आई की वैल्यू और एन की वैल्यू सेम, मतलब K four, sorry K three F E C N six का आई आ गया आपका फोर। तो इनमें से किसका आई फोर है ये चेक करना है। NaCl में बताओ आई कितना आएगा इसका, एन के बराबर ही आएगा, डीओडी अपन वन मान के चलेंगे, आई टू आ गया, दो आयन मिल रहे हैं। यहां कितने आयन मिल रहे हैं, दो मिलेंगे Na प्लस के और एक मिलेगा SO4 टू माइनस, तीन। इसमें कितने आयन मिलेंगे, तीन और दो पांच, क्योंकि दो मिलेंगे Al प्लस थ्री के और तीन मिलेंगे SO4 टू माइनस के। यहां आई कितना आएगा, एक मिलेगा एल्यूमिनियम प्लस थ्री और तीन मिलेंगे NO3 माइनस, तो टोटल आयन कितने आएंगे इसके, चार। तो आई की वैल्यू इसकी चार थी और पूछा था सेम किसकी है, तो इसकी आएगी डी की। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखना। अगले में कह रहे हैं point five molar solution of urea is isotonic with. अब एक बार बताओ, यूरिया, ग्लूकोज, शुगर, ये सब जो होते हैं उनका आई की वैल्यू वन होती है। ठीक है, तो ये ध्यान रखना क्यों अभी जरूरत पड़ेगी। आइसोटोनिक चाहिए किसके साथ है, ए के साथ, बी के साथ, सी के साथ या डी के साथ। अब एक बार बताओ, point five molar solution of urea का पाई कैसे निकालोगे? पाई निकालोगे आईसीआरटी, लेकिन पूरा कैलकुलेट थोड़ी करना है आपको, तो सिर्फ क्या करना है, कंपेयर कराना है ना, क्या कि दोनों का ऑस्मोटिक प्रेशर बराबर आना चाहिए। तो मैं यूरिया के लिए अगर पाई वन बोलता हूं, ठीक है, यूरिया के लिए पाई वन बोलता हूं, तो pi one is equal to ICRT. I बताओ कितना है, आई इसका वन है और सी कितना है पॉइंट फाइव और आर टी ऐसा है, तो इसका पाई वन क्या आएगा पॉइंट फाइव आर टी। किसका पॉइंट फाइव आर टी आ रहा है ये चेक कर लो, या सीधा सीधा बोल दो जिसके आई इंटू सी की वैल्यू सेम रहेगी, आर टी तो कांस्टेंट ही है, तो जिसके आई इंटू सी की वैल्यू सेम रहेगी वही आंसर आएगा। तो आई इंटू सी इसका चेक कर लो, तो इसका आई कितना है, मैं सबके आई इनके ऊपर लिख रहा हूं, इसका आई दो है, इसका आई शुगर का वन होता है, इसका आई तीन है, याद रखना शुगर ग्लूकोज और यूरिया वगैरह इनका I one होता है। इसका आई तीन हो जाएगा BaCl2, इसका आई क्या हो जाएगा, हाफ हो जाएगा। ध्यान रखो benzoic acid in benzene, organic जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो बेंजीन में डाइमर बनाते हैं तो आई हाफ हो जाएगा, उसका लेस देन वन आता है, ध्यान से देखना। तो इसका आई लिख दिया मैंने, अब इसका आई इंटू सी बता दो, तो आई इंटू सी इसका कितना आएगा, वन, टू इंटू पॉइंट फाइव, मतलब वन लिख दूं मैं सीधे, two into point five one. Sugar का आई इंटू सी चेक करो, आई कितना है वन, सी कितना है पॉइंट फाइव, तो ये आ गया ना सीधा सीधा पॉइंट फाइव। तो इसका अगर ऑस्मोटिक प्रेशर निकालोगे, सपोज इसका पाई टू वॉल्यूम है, तो ये कितना आएगा आपका वन इंटू पॉइंट फाइव और आर टी, तो ये दोनों सेम आ गए ना, तो इसलिए इसका आंसर क्या आएगा बी। आइसोटोनिक में क्या होता है, pi one is equal to pi two अगर होता तो आइसोटोनिक सॉल्यूशन होते हैं, उनके बीच में क्या रिलेशन होता है सॉल्यूशन के बीच में, आइसोटोनिक होते हैं। इन सबका आई इंटू सी चेक कर लोगे वो नहीं आएगा। इसका कितना आएगा थ्री इंटू पॉइंट फाइव, इसका कितना आएगा हाफ इंटू पॉइंट फाइव, तो इसके बराबर थोड़ी है, ठीक है, तो इसका आंसर बी आ जाएगा। नोट करो फिर और क्वेश्चन करेंगे। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। ये दोनों क्वेश्चन देखो ध्यान से, आईडी क्वेश्चन है एडवांस के, देखना बहुत इजी क्वेश्चन है, कई सालों पहले आए थे। Point two molal acid H X का डीओडी दे रखा है ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, point two molal acid H X is twenty percent ionise, मतलब डीओडी है इन द सॉल्यूशन. केएफ आपको दे रखा है, इसका फ्रीजिंग पॉइंट निकालना है, तो सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। क्या लिखूंगा मैं, delta TF Is equal to I into K F into M लगाऊंगा। आई आप अलग से निकाल लो, डिसोसिएशन के लिए क्या फॉर्मूला होता है आई का, one plus N minus one into X. तो वन प्लस एन बता दो, एन कितना, एच एक्स को ब्रेक करोगे तो दो आयन बनाएगा ये, एक एच प्लस और एक एक्स माइनस, तो टू माइनस वन, और एक्स क्या रख दूंगा मैं, ट्वेंटी परसेंट का मतलब पॉइंट टू, इस तरीके से, सही है। तो ये आ जाएगा आपका वन पॉइंट टू, ये आई आ गया, यहां पुट कर रहा हूं, तो delta T F is equal to one point two, K F कितना दिया है वन पॉइंट एट सिक्स, वाटर होगा इसलिए इसका इतना ही होता है, याद भी होगा आपको, मोलैलिटी पॉइंट टू, इसको मल्टीप्लाई करो ये आता है पॉइंट फोर फाइव, मल्टीप्लाई करके देखोगे point four five. Delta T F को मैं लिख सकता हूं T F naught minus T F. अब मुझे बता दो वाटर का, ये जो के एफ है ये वाटर का है ना, तो वाटर का स्टैंडर्ड फ्रीजिंग पॉइंट की अगर बात करें तो वो जीरो होता है, तो zero minus T F is equal to point four five, तो जो टी एफ आएगा वो कितना आएगा आपका minus point four five degree centigrade, क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड इसका टी एफ नॉट हमने रखा, ठीक है। केल्विन में आप निकाल सकते हो टू सेवेंटी थ्री ऐड करके। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन में क्या पूछ रहे हैं आपसे, डीओडी पूछ रहे हैं और आई दिया है, तो सीधा सीधा सा है, बेरियम नाइट्रेट का बस आप मुझे एन बता दो, एन कितना है, दो, एक आयन ये मिलेगा और दो आयन ये मिलेगा, क्यों, क्या मिलेगा बी ए टू प्लस और दो मिलेंगे एनओ थ्री माइनस, तो एन कितना हो जाएगा इसका थ्री हो जाएगा ना। तो हम क्या लगाएंगे, I is equal to one plus N minus one into X, तो ये आ जाएगा आपका वन प्लस एन कितना आ गया इसका थ्री, तो थ्री माइनस वन और एक्स कितना है इसका निकालना है, आई कितना है टू पॉइंट सेवन फोर, ठीक, इधर ले जाओ इसको तो ये क्या आएगा one point seven four is equal to two X, तो एक्स यहां से कितना आ गया one point seven four divided by two, दो से इसको कैंसिल कर दो या हंड्रेड से पहले मल्टीप्लाई कर दो, तो परसेंटेज डीओडी आपकी आ जाएगी one seventy four by two percent, divide कर लो एट्टी सेवन परसेंट आ जाएगा आपका, ठीक है। तो परसेंटेज डीओडी क्या आ गई एट्टी सेवन परसेंट। इस तरीके से सॉल्व करना है, नोट कर लो, फिर कुछ और क्वेश्चन करेंगे। चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चन करते हैं। देखो ध्यान से क्या बोला है इसमें, aqueous solution of four into ten की पावर माइनस थ्री मोलर, मोलर है ना, N A two S O four and ten की power minus two molar glucose are isotonic, find DOD of N A two S O four. तो मुझे एक बात बताओ, अगर मैं N A two S O four को वन बोलता हूं तो pi one is equal to glucose को टू बोलता हूं तो पाई टू, आइसोटोनिक बोला है ना, तो दोनों के प्रेशर बराबर। टेम्परेचर के बारे में कुछ बात कह रहे हैं क्या? नहीं, तो सेम मान के चलेंगे, ठीक है। तो मैं यहां लिख रहा हूं I one C one R T is equal to I two C two R T, R T तो कैंसिल हो जाएगा, कांस्टेंट है ये, तो I one C one is equal to I two C two. I one कितना है बताओ, N A two S O four के लिए आई वन हम लिखेंगे, आई वन अलग से निकाल लेते हैं, एक काम करते हैं, तो आई वन आएगा one plus N minus one into X, आपको एक्स निकालना है। अच्छा इसका एन तो बता दो, N A two S O four का एन कितना होगा, दो ये आयन मिलेंगे एक ये, तो टोटल एन थ्री हो जाएगा, तो three minus one into X, तो ये आ गया वन प्लस टू एक्स, तो आई आ गया वन प्लस टू एक्स, यहां रख दिया।
सी वन कितना है, फोर इंटू टेन की power minus three. I two कितना है, ग्लूकोज यूरिया शुगर का आई कितना होता है, वन, वन होता है ना, और सी इसका कितना है, टेन की पावर माइनस टू, ऐसा। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं इसको, आंसर आ जाएगा आपका। देखना कितना हो जाएगा ये, एक काम करो टेन की पावर माइनस टू और इसको अपॉन कर दिया फोर इंटू टेन की power minus three, minus three ऊपर जाएगा प्लस थ्री, उसमें से दो माइनस दस बचेगा, दस बाई चार कितना हो गया, ढाई, सही ना। और ये यहां क्या बचा, वन प्लस टू एक्स, तो two x is equal to one point five, तो एक्स क्या आ गया, पॉइंट सेवन फाइव। मतलब परसेंटेज डीओडी अगर आपसे बोला जाए तो क्या बोलोगे, सेवेंटी फाइव परसेंट। इस तरीके से सॉल्व करना है आपको, समझ रहे हो बात को। एक और क्वेश्चन करते हैं, बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत सारी प्रॉपर्टीज कवर होंगी इसमें, ध्यान से देखना। मेरे पास तीन दे रखे हैं सॉल्यूशन, एक एक्स, एक वाई, एक जेड, तीनों का van't Hoff factor I दे रखा मुझे, और रिलेशन पूछा है boiling point, freezing point, osmotic pressure, vapour pressure में से कौन सा करेक्ट है। चेक करते हैं। देखो बॉइलिंग पॉइंट कैसे चेक करेंगे, सीधी सी बात है, मैं ऐसे बोल रहा हूं, किसी में भी आपको कॉन्सेंट्रेशन से तो रिलेट करना ही नहीं है, कॉन्सेंट्रेशन दे ही नहीं रखी, आई से रिलेट करना है। अगर आई ज्यादा होगा तो डेल्टा टीबी ज्यादा होगा, अगर डेल्टा टीबी ज्यादा तो टीबी भी ज्यादा होगा, सही बात है ना। आई ज्यादा तो एलिवेशन ज्यादा, और जितना ज्यादा एलिवेशन उतना ज्यादा बॉइलिंग पॉइंट भी तो होता है। तो आई ज्यादा तो डेल्टा टीबी ज्यादा, डेल्टा टीबी ज्यादा तो टीबी भी ज्यादा। तो आप चेक करो जरा, क्या ये ऑर्डर सही लिखा है? आई किसका ज्यादा है, 2.5, जेड का ज्यादा है तो जेड सही है। उसके बाद एक्स का लिखा है ये सही है, फिर लास्ट में क्या आएगा वाई, इसका मतलब ए आंसर सही है। बाकी क्यों गलत है ये चेक कर लेते हैं। इसको कैसे करते, अगर करते तो कैसे करते, आई ज्यादा तो डेल्टा टीएफ ज्यादा, सही ना, आई ज्यादा तो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा, और डेल्टा टीएफ ज्यादा तो टीएफ क्या हो जाता, कम हो जाता ना। सीधी सी बात है ना, जितना ज्यादा डिप्रेशन उतना कम हो जाएगा ना। तो हम इसको ऐसे करते तो इसमें क्या आता, फ्रीजिंग पॉइंट का ऑर्डर क्या आता, जिसका आई की वैल्यू ज्यादा उसका फ्रीजिंग पॉइंट कम, तो आई की वैल्यू जेड की ज्यादा तो जेड का फ्रीजिंग पॉइंट क्या आएगा, कम, ठीक। उसके बाद फ्रीजिंग पॉइंट ज्यादा किसका आएगा, इसका, ठीक। उसके बाद फ्रीजिंग पॉइंट किसका आएगा, बीच में किसका आएगा, एक्स का। इसका मतलब बी आंसर भी सही है इसका, सही ना। देखो आई अगर ज्यादा तो टीएफ कम होगा ना, तो आई की वैल्यू किसमें ज्यादा है, 2.5, तो 2.5 सबसे पीछे आएगा। फिर उसके बाद क्या आएगा, 1.5, फिर उसके बाद क्या आएगा, 0.5, सॉरी 0.8, यही आएगा ना। तो दोनों आंसर हैं। तीसरा चेक करते हैं, ऑस्मोटिक प्रेशर चेक कर लेते हैं। एक्स वाई जेड तीनों बराबर दे रहे हैं तो भयंकर गलत है। क्यों, अगर आई ज्यादा तो सीधा सीधा पाई ज्यादा, तीनों का आई अलग है तो पाई सेम कैसे हो सकता है, तो ये गलत है, ठीक है। ये मल्टीपल करेक्ट में आ रहा है आंसर, है ना, तो स्टार लगा लो इस पे, वन और मोर देन वन करेक्ट है।
अगला देखना जरा डी वाला, वेपर प्रेशर की अगर मैं बात करूं तो कैसे कराएंगे, आई अगर ज्यादा तो RLVP ज्यादा, relative lowering in vapour pressure ज्यादा, तो वेपर प्रेशर क्या हो जाएगा कम। आई ज्यादा तो रिलेटिव लोअरिंग ज्यादा, जितनी ज्यादा लोअरिंग उतना कम वेपर प्रेशर। तो वेपर प्रेशर क्या आ जाएगा, वाई एक्स और जेड में कंपेयर कराओ, जो ऑर्डर फ्रीजिंग पॉइंट का है वही ऑर्डर इसका होना चाहिए था। क्यों, सीधा सा है ना, I is inversely proportional to TF और I is inversely proportional to vapour pressure also, है ना। तो क्या होगा, इसका और इसका ऑर्डर सेम आना चाहिए था, जबकि ये गलत दे रखा है, वाई ज्यादा फिर एक्स फिर जेड आना चाहिए था, इसका भी, ठीक है। तो इसके दो आंसर होंगे, एक ए होगा और एक बी होगा, ठीक है। नोट कर लो इसको, फिर आगे बढ़ेंगे। चलो अब आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है हमारा henrys law, ठीक है। ध्यान से समझना क्या होता है ये। henrys law का स्टेटमेंट हम लिखेंगे। देखो henrys law के बारे में बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि यहां सॉल्यूट गैस होता है और सॉल्वेंट लिक्विड होता है, मतलब हम गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं। हेनरी लॉ के आम जिंदगी के एग्जांपल आप जानते हो, जैसे कोल्ड ड्रिंक की बॉटल होती है, उसमें गैस लिक्विड में डिसॉल्व रहती है, है ना। तो इस टाइप के एग्जाम्पल होते हैं henrys law में। तो henrys law का स्टेटमेंट ये है कि at constant, at constant temperature the solubility, the solubility of gas in liquid is directly proportional to, directly proportional to the pressure of the gas in liquid, directly proportional to the pressure. तो सॉल्युबिलिटी क्या होता है एट कांस्टेंट टेम्परेचर, प्रेशर के क्या होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। लेकिन अगर मैं सॉल्युबिलिटी को in terms of mole fraction लिखूं तो पॉइंट अपना यह बनता है कि if solubility, if solubility is expressed in terms of mole fraction, अगर इसको मोल फ्रैक्शन के टर्म में एक्सप्रेस करें तो हमारा स्टेटमेंट क्या बनेगा, हमारा स्टेटमेंट ये बनेगा कि partial pressure of gas, partial pressure of gas in liquid is directly proportional to, is directly proportional to the mole fraction, mole fraction of gas in liquid. तो ये स्टेटमेंट आपका बनेगा। तो मैं इसके लिए ये लिख सकता हूं कि partial pressure of the gas is directly proportional to mole fraction of the gas in liquid, ठीक। और अगर मैं ये प्रोपोर्शनलिटी हटाऊं तो एक कांस्टेंट आता है, तो partial pressure of the gas is equal to K H into mole fraction of the gas. इससे रिलेटेड ही न्यूमेरिकल होते हैं आपके पास। अब ये जो के एच है ये क्या है, के एच को बोलते हैं Henry's constant, Henry's constant, और ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है और हर गैस का केएच अलग-अलग होता है, ठीक है। जैसे अगर मैं टेम्परेचर से डिपेंडेंस लिखूं तो टेम्परेचर बढ़ाने पर हेनरीज कांस्टेंट बढ़ता है और हेनरीज कांस्टेंट बढ़ेगा तो सॉल्युबिलिटी कम होगी, क्यों? मोल फ्रैक्शन को आपने सॉल्युबिलिटी के टर्म में एक्सप्रेस किया है। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर केएच बढ़ता है, सॉल्युबिलिटी कम होती है। तो मेरे पास अगर मैं दो फैक्टर से रिलेट करूं इसको, क्या-क्या फैक्टर इसको अफेक्ट करते हैं सॉल्युबिलिटी को, एक होता है प्रेशर और एक होता है टेम्परेचर। ये दो फैक्टर हैं जो सॉल्युबिलिटी को अफेक्ट करते हैं। प्रेशर बढ़ाने पर सॉल्युबिलिटी बढ़ती है और टेम्परेचर बढ़ाने पर सॉल्युबिलिटी कम होती है। इसको आप इस तरीके से बोल सकते हो, जैसे मान लो एक कंटेनर है, उसमें लिक्विड है और लिक्विड के सरफेस के ऊपर गैस है, तो अगर आपने ऊपर पिस्टन लगा रखा, प्रेशर बढ़ाया तो गैस क्या होगी, लिक्विड में डिजोल्व होना चाहेगी, मतलब प्रेशर बढ़ाने पे सॉल्युबिलिटी बढ़ेगी। और जैसे ही मैंने टेम्परेचर बढ़ाया तो मॉलिक्यूल को एनर्जी मिलेगी, तो मॉलिक्यूल दूर दूर भागेंगे तो सॉल्युबिलिटी कम होगी। आप इस तरीके से कनेक्ट कर सकते हो। बस आपको क्या ध्यान रखना है, ये प्रेशर ऑफ द गैस वाला ध्यान रखना, ये वाला, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल्स होते हैं आपके। केएच के बारे में बात करें तो केएच किस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करता है, नेचर ऑफ लिक्विड पे डिपेंड करता है, और टेम्परेचर बढ़ाने पर केएच बढ़ता है तो सॉल्युबिलिटी कम होती है। ये बात हो गई henrys law की। अब इसके न्यूमेरिकल कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूं, अभी नोट करो पहले इसे। चलो अब हम बात कर लेते हैं न्यूमेरिकल की, कैसे करना है न्यूमेरिकल को हेनरी लॉ के, ध्यान से पढ़ लो क्या कह रहे हैं। The mole fraction of N2 in air is 0.8, ठीक है। The number of moles of N2 from air is dissolved in 10 moles of water at 298 Kelvin and 5 atm pressure. KH आपको गिवन है। अब जरा ध्यान देना, ये जो मोल फ्रैक्शन N2 के दे रखे हैं एयर में, मतलब Y of N2 लिख सकता हूं मैं गैस फेज में, ठीक, डाल्टन्स लॉ लगाएंगे तो Y of N2 कितना हो गया 0.8। टोटल प्रेशर PT कितना दे रखा है 5 atm। तो मैं पार्शियल प्रेशर निकाल सकता हूं यहां से N2 का, तो partial pressure of N2 is equal to mole fraction of N2 into total pressure, ऐसे लिखूंगा। तो ये कितना आ जाएगा 0.8 इंटू 5, 0.8 इंटू 5 कितना हो गया ये 4 एटीएम। तो ये पार्शियल प्रेशर N2 का आ गया। अब हम लगाएंगे henrys law. हेनरी लॉ क्या कहता है, partial pressure of the gas is equal to mole fraction of the gas, sorry KH into KH into mole fraction of the gas in liquid, है ना, ठीक है, यही होता है। और यहां गैस कौन सी है N2, तो मैं यहां पर N2 कर देता हूं। Partial pressure of the gas कितना निकाला हमने N2 का 4, तो 4 इज इक्वल टू KH कितना दे रखा है 10 की पावर 5, और मोल फ्रैक्शन ऑफ N2 कैसे लिखूंगा, moles of N2 upon moles of N2 plus moles of H2O, ऐसे लिखूंगा मैं, ठीक है। अब ये कितना आएगा, फोर इंटू, इसको यहां ले आऊं तो टेन की पावर माइनस फाइव और moles of N2 upon moles of N2 plus moles of water कितने दे रखे हैं, टेन, देखो ना टेन मोल्स ऑफ वाटर में डिसॉल्व करना है। अब यहां पर हम अप्रोक्सीमेशन ले सकते हैं, क्या देखना, ये वैल्यू सॉल्व करके इतनी आएगी ना, फोर इंटू टेन के पावर माइनस फाइव, तो बहुत छोटा है ये। इसका मतलब मैं टेन के रेस्पेक्ट में एन टू के मोल को नेग्लेक्ट कर सकता हूं, क्योंकि वैसे ही वो बहुत कम आने वाला है। तो मोल्स ऑफ एन टू क्या आ जाएगा, अब टेन इधर चला जाएगा तो फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर, ये आ जाएगा आपका मोल्स ऑफ एन टू। इस तरीके से सॉल्व करना है, जेई का क्वेश्चन है ये, तो बहुत इजी क्वेश्चन आया था एग्जाम में। देख लो आप क्या किया मैंने, पहले लगाया Dalton's law, partial pressure of the gas निकाला और फिर ये अप्लाई कर दिया। और यूजुअली यहां पर ये होता है कि ये वाली वैल्यू बड़ी और ये छोटी ही होती है, बहुत कम डिजोल्व होती है गैसेस, है ना। नोट कर लो इसे। चलो अब आगे बढ़ते हैं, एजियोट्रोपिक मिक्सचर हमारा अगला टॉपिक है। क्या होता है ये मिक्सचर, ध्यान से सुन लो। डेफिनेशन इसकी ये है, when two different liquids in definite composition, in definite composition, when two different liquid in definite composition boils at constant temperature without changing their composition in liquid and vapor phase, मतलब लिक्विड फेज और वेपर फेज में कॉम्पोजिशन चेंज नहीं करते हैं। और किस पर बॉयल होते हैं, जो मिक्सचर है वो किस पर बॉयल होता है, कांस्टेंट टेम्परेचर पर बॉयल होता है, ठीक है। तो डेफिनेशन फिर पढ़ेंगे, when two different liquid in definite composition में प्रेजेंट है, ठीक है, और वो बॉयल हो रहे हैं at constant temperature without changing their composition in liquid और वेपर फेज में कॉम्पोजिशन चेंज नहीं कर रहे हैं, है ना, are called azeotropes, are called azeotropes. तो जो एजियोट्रोप होते हैं वो क्या होते हैं, दो डिफरेंट लिक्विड का एक मिक्सचर होता है और वो एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर बॉयल होता है और लिक्विड फेज और वेपर फेज में कॉम्पोजिशन चेंज नहीं होता है। सीधी सी बात ये है। ये पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट, कंपोनेंट्स ऑफ Azeotropes ऐसा लिख लेते हैं, component, component of mixture, component का मतलब सॉल्यूट और सॉल्वेंट है ना, दो लिक्विड मान लो आप, तो component of mixture can not be separate, can not be separate by fractional distillation method, fractional distillation method, क्योंकि दोनों लिक्विड जो हैं वो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर बॉयल हो रहे हैं, तो दोनों के बॉइलिंग पॉइंट में डिफरेंस क्रिएट नहीं हो पा रहा है, जिस वजह से एफडी नहीं लगा सकते। एफडी कहां लगाते हैं? जहां बॉइलिंग पॉइंट डिफरेंस होता है। जैसे मान लो सपोज एक लिक्विड है वो 80 डिग्री सेंटीग्रेड पर बॉयल हो रहा है, दूसरा लिक्विड है वो सपोज 90 डिग्री पर बॉयल हो रहा है, तो जो 80 डिग्री पर इंडिविजुअल जो इनका बॉइलिंग पॉइंट था, अब मिक्सचर में वो ऐसा नहीं है। अब जो टोटल मिक्सचर बन रहा है उसका 90 से ऊपर भी हो सकता है और 80 से कम भी हो सकता है। अगर 80 से 90 के बीच में आ जाता तो 80 वाला पहले ही वेपर में कन्वर्ट हो जाता ना, तो ये नहीं हो पाता यहां पर। ऐसा हम कॉम्पोजिशन लेते हैं जिसको Azeotropes बोलते हैं। कितने टाइप के होते हैं, टाइप्स के बारे में बात करूं मैं Azeotropes के, तो दो टाइप के हैं। पहला है मिनिमम बॉइलिंग Azeotropes, और ये नॉन आइडियल सॉल्यूशन बनाते हैं ना, मिनिमम बॉइलिंग Azeotropes. अच्छा एक बात बताओ क्या लिखा है यहाँ पे, मिनिमम बॉइलिंग लिखा है ना, मतलब मैं ऐसा बोल रहा हूं कि बॉइलिंग पॉइंट कम, अगर बॉइलिंग पॉइंट कम तो वेपर प्रेशर क्या ज्यादा। तो बताओ राउल्ट लॉ में वेपर प्रेशर ऑब्जर्व वाला किसमें ज्यादा आता है, पॉजिटिव में या नेगेटिव में? नॉन आइडियल सॉल्यूशन के लिए बताओ, नॉन आइडियल सॉल्यूशन में पॉजिटिव या नेगेटिव में किसमें वेपर प्रेशर ज्यादा आता है? ये वेपर प्रेशर ज्यादा आता है आपका पॉजिटिव डेविएशन में। तो पॉजिटिव डेविएशन वाले जो भी मिक्सचर होते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, मिनिमम बॉइलिंग Azeotropes. ठीक है, एक एग्जांपल मैं लिख देता हूं, इथेनॉल प्लस वाटर, एनसीईआरटी में दिया है तो याद कर लेना इसको, इथेनॉल प्लस वाटर, इनका कॉम्पोजिशन जो है वो पॉजिटिव डेविएशन मतलब मिनिमम बॉइलिंग Azeotropes बनाता है। दूसरा होता है इसमें maximum boiling azeotrope, maximum boiling azeotrope, ये क्या होता है, देखो क्या लिखा, मैक्सिमम बॉइलिंग, मतलब मैं ऐसा लिख सकता हूं बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा, अगर बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा तो वेपर प्रेशर कम। तो बताओ आप जरा टाइप ऑफ सॉल्यूशन में किसमें वेपर प्रेशर कम आता है, पॉजिटिव में या नेगेटिव में? नेगेटिव में आता है ना, तो नेगेटिव डेविएशन वाले ये काम करते हैं। ठीक, एग्जाम्पल लिख देता हूं एक H N O three plus water, याद कर लेना इसको। तो जो भी नेगेटिव डेविएशन वाले हैं वो सारे मैक्सिमम बॉइलिंग Azeotropes बनाएंगे, और जो भी पॉजिटिव डेविएशन वाले हैं वो मिनिमम बॉइलिंग Azeotropes बनाएंगे। इतनी सी कहानी आपको ध्यान रखनी है, नोट कर लो इसको, आगे बढ़ते हैं फिर।